हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। आज की इस वीडियो में संस्कृत के पाठ चार Sanskrit Sahitya Lekhika के सभी महत्वपूर्ण Objective प्रश्न हम आपको बताएंगे। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और हमारे वेबसाइट पे ऑनलाइन टेस्ट चल रहा है, तो अभी तक आप टेस्ट नहीं दिए हैं तो टेस्ट दे लीजिएगा। अगर आपको टेस्ट देने नहीं आता है तो वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट कैसे दे सकते हैं। और ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पे आपको बोलना है कि सर हमें ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो आइए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि याज्ञवल्क्य ने आत्म तत्व की शिक्षा किसको दी थी। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि याज्ञवल्क्य ने आत्म तत्व की शिक्षा किसको दी थी, तो मैत्रेयी को दी थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और मैत्रेयी कौन थी, तो याज्ञवल्क्य की पत्नी थी, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा है। यहाँ पे आपको बताना है कि सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा है, तो दांडी ने कहा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तीन नंबर। तीन नंबर प्रश्न है कि गंगा देवी का समय क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि गंगा देवी का समय क्या है, तो गंगा देवी का समय चौदहवीं सदी है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चार नंबर। चार नंबर प्रश्न है कि ऋग्वेद में कितनी महिलाओं का वर्णन है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि ऋग्वेद में कितनी महिलाओं का वर्णन है, तो ऋग्वेद में चौबीस महिलाओं का वर्णन है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और वेद कितने प्रकार के होते हैं, तो वेद चार प्रकार के होते हैं, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पाँच नंबर। पाँच नंबर प्रश्न है कि याज्ञवल्क्य की पत्नी कौन थी। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि याज्ञवल्क्य की पत्नी कौन थी, तो मैत्रेयी थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छः नंबर। छः नंबर प्रश्न है कि महाभारत में किस लेखिका का उल्लेख मिलता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि महाभारत में किस लेखिका का उल्लेख मिलता है, तो मैत्रेयी का मिलता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और महाभारत किसने लिखा है, तो वेद व्यास जी ने लिखा है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। और एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा।
और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिएगा ताकि जब भी लाइव क्लास हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका कौन है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि वर्तमान काल की संस्कृत लेखिका कौन है, तो मिथिलेश कुमारी मिश्र हैं, इन्हें आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर। आठ नंबर प्रश्न है कि आधुनिक काल की संस्कृत लेखिकाओं में कौन अतीव प्रसिद्ध है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछा जाता है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक काल की संस्कृत लेखिकाओं में कौन अतीव यानी अधिक प्रसिद्ध है, तो क्षमा राव प्रसिद्ध है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और क्षमा राव कौन है, तो संस्कृत लेखिका है, तो ये भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते थे? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न बोर्ड परीक्षा में बहुत बार पूछा गया है, तो इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते थे, तो आत्मतत्व की शिक्षा देते थे, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि विजय भट्टारिका किसकी पत्नी थी? यहाँ पे आपको बताना है कि विजय भट्टारिका किसकी पत्नी थी, तो विजय भट्टारिका चंद्रादित्य की पत्नी थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि पंडित क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीत किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये भी प्रश्न आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे आपको बताना है कि पंडित क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीत किसके दर्शन द्वारा प्रभावित है, तो महात्मा गांधी जी के दर्शन द्वारा प्रभावित है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि गर्गी एवं वाचकौनी किसके दरबार में रहती थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि गर्गी एवं वाचकौनी किसके दरबार में रहती थी, तो जनक के दरबार में रहती थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि विजयांका किस वर्ण की थी? यहाँ पे आपको बताना है कि जो विजयांका थी ये किस रंग की थी, तो ये श्याम रंग की थी यानी हल्की सांवली थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न चौदह नंबर।
चौदह नंबर प्रश्न है कि मधुरा विजयम किसकी कृति है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि मधुरा विजयम किसकी कृति है, तो ये गंगा देवी की कृति है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। तो एक भी प्रश्न आप लोग स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ आप लोग शुरू से लेके अंत तक देखिएगा। और वीडियो को अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि अच्युत राय का शासनकाल था। यहाँ पे आपको बताना है कि अच्युत राय का शासनकाल कब था, तो सोलहवीं सदी में था, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सोलह नंबर। सोलह नंबर प्रश्न है कि वरदाम्बिका परिणय चंपू काव्य किसकी रचना है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि वरदाम्बिका परिणय चंपू काव्य किसकी रचना है, तो ये तिरुलांबा की रचना है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सत्रह नंबर। सत्रह नंबर प्रश्न है कि पंडित क्षमा राव किस काल की कवित्री हैं? यहाँ पे आपको बताना है कि पंडित क्षमा राव किस काल की कवित्री हैं, तो आधुनिक काल की कवित्री हैं, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि शंकर चरितम किसकी रचना है? यहाँ पे आपको बताना है कि शंकर चरितम किसकी रचना है, तो पंडित क्षमा राव की रचना है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न है कि अच्युत राय की पत्नी कौन थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि अच्युत राय की पत्नी कौन थी, तो तिरुलांबा थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बीस नंबर। बीस नंबर प्रश्न है कि कंपन राय की पत्नी कौन थी? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। यहाँ पे आपको बताना है कि कंपन राय की पत्नी कौन थी, तो गंगा देवी थी, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न इक्कीस नंबर। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि पुरुषों और नारियों के सहयोग से किसकी गाड़ी चलती है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि पुरुषों और नारियों के सहयोग से किसकी गाड़ी चलती है, तो समाज की गाड़ी चलती है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बाईस नंबर। बाईस नंबर प्रश्न है कि अथर्ववेद में कितनी महिलाओं का वर्णन है? यहाँ पे आपको बताना है कि अथर्ववेद में कितनी महिलाओं का वर्णन है, तो अथर्ववेद में पांच महिलाओं का वर्णन है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेईस नंबर। तेईस नंबर प्रश्न है कि संस्कृत साहित्य लेखिका पाठ में किसके महत्व का वर्णन किया गया है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि संस्कृत साहित्य लेखिका पाठ में किसके महत्व का वर्णन किया गया है। तो औरत के महत्व का वर्णन किया गया है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इस पाठ के सभी महत्वपूर्ण Objective प्रश्न हम आपको बता चुके हैं, तो इसमें से जो भी प्रश्न आपको याद ना हो तो प्लीज़ आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिएगा। अब हम आपको बताएंगे कि आप लोग ऑनलाइन टेस्ट रोज़ कैसे दे सकते हैं। अगर आपको रोज़ रोज़ ऑनलाइन टेस्ट देना है तो आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना पड़ेगा। तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पे आपको बोलना है कि सर हमें ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। और सभी के फ़ोन में होता है क्रोम और गूगल, तो दोनों में से किसी एक को आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही यहाँ पे आपका क्रोम खुल जाएगा तो यहाँ पे देखिए एक सर्च बॉक्स दिखेगा, इसमें आपको लिखना है ask class. तो हम यहाँ पे लिख देते हैं ए एस के और फिर C L A double S. हम यहाँ पे ask class लिख के सर्च कर देंगे और जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे देखिए लिखा हुआ आ गया ask class, इस पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है टेस्ट और यहाँ पे डाउनलोड पीडीएफ। तो सबसे पहले आपको टेस्ट देना है तो टेस्ट पे क्लिक कीजिएगा और जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है क्लास दस इक्कीस मई, यहाँ पे देखिए इक्कीस पाँच दो हज़ार बाईस आपदा प्रबंधन का लाइव टेस्ट हो रहा है, तो इसी पे आपको क्लिक करना है। और जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा आपको नीचे आना है और यहाँ पे एक सौ पाँच बच्चों ने अभी तक टेस्ट दिए हैं। तो आपको क्या करना है, स्टार्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना नाम लिखना है। तो हम यहाँ पे एक नाम लिख देते हैं, यहाँ पे आप लोग अपना नाम लिखिएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। तो जैसे नेक्स्ट कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए बीस क्वेश्चन है और इसमें से आपको बनाना है। अगर आप लोग सही कीजिएगा तो ग्रीन हो जाएगा, अगर आप लोग गलत कीजिएगा तो रेड हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए प्रश्न है कि सुनामी किस स्थान पर आता है, तो जो सुनामी होता है ये समुद्र में आता है। अगर आपका सही आंसर होगा तो ग्रीन हो जाएगा और सही का टिक लग जाएगा। अगर आपका गलती होता है, यहाँ पे देखिए कि महासागर के तली में होने वाले कंपन को किस नाम से जानते हैं, तो सुनामी के नाम से जानते हैं। लेकिन हम अगर भूकंप लगाएंगे टिक तो यहाँ पे देखिए गलत बता रहे हैं और जो सही आंसर है वो आपको बताएगा। तो ऐसे ही आपको टेस्ट दे, दे देना है और लास्ट में आएगा सी रिजल्ट, आपको रिजल्ट देख लेना है। अगर आपको डाउनलोड पीडीएफ अगर डाउनलोड करना है तो डाउनलोड पीडीएफ पे आपको क्लिक करना है।
जैसे ही अगर आप लोग यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखिए बहुत सारा पीडीएफ हम यहाँ पे दिए हुए हैं फ्री में, बिल्कुल एक भी रुपया नहीं लगता है। तो बस आपको डाउनलोड करना है, तो डाउनलोड पीडीएफ पे आपको क्लिक करके पीडीएफ डाउनलोड करना है। और अगर आपको क्वेश्चन बैंक पढ़ना है तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है matric class tenth question bank, यानी जो जो क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछा गया है कि 2014 में कैसा क्वेश्चन पूछा गया है, 2015 में, तो अगर आपको पढ़ना है तो यहाँ से पढ़ सकते हैं। अगर आपको Objective सब्जेक्टिव पढ़ना है तो यहाँ से आप लोग पढ़ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर जिस कोचिंग में पढ़ते हैं उस कोचिंग में इस चैनल के बारे में आप लोग ज़रूर बताइएगा अपने दोस्तों से। अगर स्कूल जाते हैं तो स्कूल में अपने दोस्तों के पास अपने दोस्तों को ज़रूर बताइएगा इस चैनल के बारे में, ताकि यहाँ पे इस चैनल को आप लोग भी पढ़ें और आपके दोस्त भी पढ़ें। तो thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.